दोस्तों, जब आपके फ़ोन पर कोई भी फ़ोन करता है तब आपको उसका फ़ोन बिजी बता रहा है। दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में भी इस प्रकार की प्रॉब्लम है तो आप इस वीडियो को शुरू से एंड तक कंप्लीट देखना, क्योंकि दोस्तों इस वीडियो में आपको तीन स्टेप बताऊंगा जिनको फॉलो करने के बाद में आपका मोबाइल कभी भी बिजी नहीं बताएगा। तो दोस्तों उस ट्रिक को जाने के लिए आप इस वीडियो को शुरू से एंड तक कंप्लीट देखना। दोस्तों मैं कैलाश को हूं, तो आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों अब वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो आपको सबसे पहले क्या करना है कि आपको सेटिंग्स में जाना है। जैसे यहाँ पर मैं सेटिंग्स में चला जाता हूँ, पहले यहाँ पर इस इमेज को छोटा कर लेते हैं। सेटिंग्स में आने के बाद आपको स्क्रॉल करके नीचे की तरफ आना है। नीचे की तरफ आने के बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिस्टम ऐप सेटिंग्स, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तब आपको यहाँ पर कुछ सिस्टम एप्लीकेशन देखने को मिलेंगे। अब आपको यहाँ पर एक एप्लीकेशन देखने को मिलेगा कॉल सेटिंग्स, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तब आपके सामने यहाँ पर कुछ सेटिंग्स आएगी। अब आपको यहाँ पर नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एडवांस सेटिंग्स, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे फिर से आपके सामने यहाँ पर सेटिंग्स आएगी। अब आपको यहाँ पर कॉल बेयरिंग का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तब आपको यहाँ पर सिम सेलेक्ट करने का ऑप्शन मिलेगा। दोस्तों फिलहाल मेरे मोबाइल में सिम नहीं है इसलिए यहाँ पर ये नहीं दिखा रहा है सिम वन सिम टू। तो यहाँ पर ये कुछ रिफ्रेश होगा, अभी ये रिफ्रेश हो जाए तब तक हम वेट कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पर आ चुका है कॉल सेटिंग्स एरर, क्योंकि मेरे मोबाइल में अभी सिम नहीं है इसलिए यहाँ पर ये नेटवर्क एरर बता रहा है। दोस्तों आपको ध्यान रखना है कि आपको उसी सिम को सेलेक्ट करना है जो सिम, जिस सिम पर आपके कॉल करते ही बिजी बता रहा है, आपको उस सिम को सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर इस प्रकार की सेटिंग आएगी। यहाँ पर फिलहाल ये तीन चार सेटिंग्स और कुछ यानी दिखाई नहीं दे रही है ये भी, क्योंकि मेरे मोबाइल में सिम नहीं है इसलिए नहीं दिखाई दे रही है। लेकिन आपके मोबाइल में सिम होगी तब ये सेटिंग्स दिखाई देगी। तो आपको इन सेटिंग्स को यहाँ पर ध्यान रखना है कि ये सभी सेटिंग्स ऑफ है या ऑन। दोस्तों इन सभी सेटिंग्स को ऑफ रखना है। अगर आपके मोबाइल में ये सेटिंग्स ऑन होगी तब भी आपका मोबाइल वो बिजी बताएगा। तो, तो आपको ध्यान रखना है कि कहीं आपके मोबाइल में इनमें से कोई भी सेटिंग ऑन तो नहीं है। अगर ऑन है तो आपको यहाँ से ऑफ कर देना है। दोस्तों यहाँ पर मैंने आपको पहली ट्रिक बता दी है। अब दोस्तों बढ़ते हैं दूसरी ट्रिक की तरफ। तो आपको बैक कर लेना है। बैक करने के बाद आपको फिर से बैक आना है। आपको यहाँ पर एक सेटिंग देखने को मिलेगी ब्लॉक लिस्ट, आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तब आपके सामने यहाँ पर कुछ इस प्रकार से सेटिंग्स आएगी। आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि ब्लॉक लिस्ट वाला ऑप्शन यहाँ पर ऑन तो नहीं है। अगर ऑन है तो आपको इसको ऑफ कर देना है। लेकिन उससे पहले मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ कि नीचे आपको एक सेटिंग देखने को मिलेगी ब्लॉक नंबर, आपको इस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तब आपके सामने यहाँ पर सिम वन सिम टू आएगा। आपको जिस भी सिम में बिजी बता रहा है आपको उस पर क्लिक करना है और फिर आपको यहाँ पर नंबर देखना है कि आपने कहीं नंबर ब्लॉक तो नहीं कर रखे हैं। अगर आपने नंबर ब्लॉक कर रखे हैं तो उन नंबरों पर आपका मोबाइल वो बिजी बताएगा। तो आपको यहाँ से इन नंबरों को अन यानी अनब्लॉक कर लेना है।
यहाँ से डिलेक्ट कर देना है, रिमूव। जैसे ही आप रिमूव करेंगे तब यहाँ पर ये अनब्लॉक हो जाएंगे। तो यहाँ पर मैंने इनको कर दिया। ये ट्रिक आपको इस प्रकार से कर देना है। फिर आपको यहाँ से इसको बंद कर देना है ब्लॉक लिस्ट को। जैसे ही आप यहाँ पर ब्लैक लिस्ट को बंद कर देंगे तब ये दूसरी सेटिंग्स वो कंप्लीट हो जाएगी। ये दोनों सेटिंग्स अपनाने के बाद में भी आपका मोबाइल यानी बिजी बता रहा है, तब आपको तीसरी ट्रिक फॉलो करनी है। तो तीसरी ट्रिक क्या है, आपको डायलर में जाना है। जैसे ही आप यहाँ पर डायलर को ओपन करेंगे फिर आपको यहाँ पर कुछ कोड डायल करने हैं। तो यहाँ पर मैं आपको कोड बता देता हूँ। आपको सबसे पहले टाइप करना है H H two one H. इस प्रकार से आपको ये कोड डायल करने हैं। डायल करने के बाद आपको सिम वन या सिम टू, जिस भी सिम में प्रॉब्लम है आपको उस सिम से यानी डायल को यानी कॉल कर देना है। जैसे ही आप उस पर कॉल करेंगे तब आपके सामने यहाँ मोबाइल नेटवर्क की जगह आएगा कॉल फॉरवर्डिंग इज़ ऑफ. दोस्तों अगर आपके मोबाइल में वो कॉल फॉरवर्डिंग वाला ऑप्शन ओ यानी ऑन कर रखा है पहले से, तब वो ऑटोमेटिक ऑफ हो जाएगा। ये कोड डायल करती हैं। यहाँ पर मेरे मोबाइल में सिम नहीं है इसलिए यहाँ पर मोबाइल नेटवर्क बता रहा है। दोस्तों इस प्रकार से आपको इन तीनों ट्रिक को फॉलो करना है। तीनों ट्रिक को फॉलो करने के बाद आपका मोबाइल कभी भी बिजी नहीं बताएगा। तो दोस्तों ये ट्रिक आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करना और कमेंट में बताना आपके मोबाइल की यह problem solve हुई या नहीं। तो दोस्तों आज का वीडियो इतना ही था, मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए ट्रिक के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।